नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर हाजिर हूं आपके सामने राजस्थान की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित महत्वपूर्ण 20 प्रश्नों के साथ। बिना किसी देरी के हम शुरुआत करते हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन है आपके सामने, जैसलमेर जिले में बहने वाली नदी है। ऑप्शन है आपके सामने लूणी, सूकड़ी, खारी और कांकणी। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो जैसलमेर जिले में बहने वाली नदी है वो है कांकणी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हनुमानगढ़ किस नदी के किनारे बसा है? ऑप्शन है लूनी, बाणगंगा, सतलज और घग्गर। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाएगा, जो हनुमानगढ़ जिला है वो घग्गर नदी के किनारे पर बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बिछामेड़ा किस नदी का उद्गम स्थल है? ऑप्शन है कांतली, सोम, बेड़च, बाणगंगा। तो इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाएगा सोम। बिछमेड़ा किस नदी का उद्गम स्थल है? सोम नदी का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। राजस्थान के जिस जिले में भाखड़ा नांगल बांध में सबसे अधिक सिंचाई होती है वह है? ऑप्शन है हनुमानगढ़, बीकानेर, चूरू और श्रीगंगानगर। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा हनुमान श्री गंगानगर। जो भाखड़ा नांगल बांध है वो कहाँ पे है? सबसे अधिक सिंचाई है वह श्री गंगानगर में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है आपके सामने डूंगरपुर, चित्तौड़पुर, उदयपुर और बांसवाड़ा। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा डूंगरपुर। सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना है वो कौन से जिले में है? डूंगरपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सिद्धमुख नहर परियोजना भारत के किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश, गुजरात, राजस्थान और मध्य प्रदेश। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा सिद्धमुख नहर परियोजना भारत के राजस्थान राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। राजस्थान के किस जिले में गुड़गांव नहर से सिंचाई होती है? ऑप्शन है आपके सामने झुंझुनू, भरतपुर, धौलपुर और सीकर। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा भरतपुर। भरतपुर जिले के अंदर गुड़गांव नहर सिंचाई से नहर से सिंचाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। विलास सिंचाई योजना संबंधित है कोटा से, बूंदी से, चूरू से और झालावाड़ से। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा जो विलास सिंचाई परियोजना है वो कौन से जिले से संबंधित है? तो उसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा कोटा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इंदिरा गांधी नहर का प्रारंभ कब हुआ? ऑप्शन है आपके सामने 31 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन, इकतीस मार्च 1960, 31 मार्च 1970 और 31 मार्च उन्नीस सौ पिचासी। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा 31 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को इंदिरा गांधी नहर का प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा गांधी नहर परियोजना में लिप्त नहरों की संख्या कितनी है? ऑप्शन है पाँच, छः, सात और आठ। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा इंदिरा गांधी नहर में जो लिप्त नहरों की संख्या है वो है छह। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। राजस्थान नहर का निर्माण निम्नलिखित में से कहाँ हुआ? ऑप्शन है आपके सामने, रावी से, राजस्थान फीडर की समाप्ति से, हरी के बैराज से या इनमें से कोई नहीं। राजस्थान नहर का निर्माण है वो निम्नलिखित में से कहाँ से हुआ? तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान के फीडर की समाप्ति से। सॉरी, इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान फीडर की समाप्ति से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक कारण राजस्थान में मरुस्थलीकरण का नहीं है? यानी राजस्थान में जो मरुस्थल है उसमें मरुस्थलीकरण का कारण नहीं है इनमें से। ऑप्शन है शहरीकरण, अनुचित मृदा एवं जल प्रबंधन, अतिचारण या वन उन्मूलन। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा अतिचारण। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। राजस्थान के किस जिले, किस क्षेत्र में सागवान के वन पाए जाते हैं? ऑप्शन है मध्य, उत्तर दक्षिण, उत्तर पूर्व, दक्षिण। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा मध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। राजस्थान में किस जिले में सिल्वीकल्चर की की जाती है? कोटा, गंगा गंगानगर, बांसवाड़ा और बूंदी। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा जो गंग राजस्थान में सिलीकल्चर जो की जाती है वो वहाँ पे श्री गंगानगर में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। राजस्थान में सर्वाधिक वन क्षेत्र है। ऑप्शन है उदयपुर और राजसमंद जिलों में, सवाई माधोपुर एवं करौली जिलों में, चित्तौड़गढ़ जिलों में और कोटा और बारां जिलों में। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जो एरिया है वो है कोटा और बारां जिले। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्न प्रकार की वनस्पतियों में कौन सी वनस्पति राजस्थान में प्राय प्राप्य नहीं है? यानी इनमें से कौन सी वनस्पति है जो राजस्थान में नहीं है? ऑप्शन है आपके सामने उष्ण कटिबंधीय कटी कंटीली, उष्ण कटिबंधीय शुष्क, उष्ण कटिबंधीय मरुस्थलीय, उष्ण कटिबंधीय तट पतझड़ी। तो इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, उष्ण कटिबंधीय शुष्क, जो राजस्थान में प्राप्य नहीं है इस प्रकार की वनस्पति। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सागवान रोपण हेतु सबसे उपयुक्त जिला कौन सा है? ऑप्शन है जालोर एवं सिरोही, भरतपुर एवं अलवर, श्री गंगानगर एवं बीकानेर, बांसवाड़ा एवं उदयपुर। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा भरतपुर एवं अलवर। जो सागवान रोपण के लिए उपयुक्त जिला है वो भरतपुर एवं अलवर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेवण घास किस जिले में विस्तृत रूप से उगती है? ऑप्शन है आपके सामने बाड़मेर, सीकर, जैसलमेर और जोधपुर। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा सेवण घास है वो कौन से जिले में है? जैसलमेर जिले में आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित जिलों में से किसमें वन क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत पाया जाता है? ऑप्शन है आपके सामने करौली, बांसवाड़ा, सिरोही और उदयपुर। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा जो सर्वाधिक वन क्षेत्र है वो कहाँ पे है? उदयपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। रेगिस्तान का कल्प वृक्ष है। ऑप्शन है आपके सामने बबूल, खेजड़ी, रोहिड़ा और फोग। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा रेगिस्तान का जो कल्प वृक्ष है उसे कौन सा वृक्ष है? खेजड़ी। तो दोस्तों ये थे आज के राजस्थान के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। और जल्दी मिलते हैं नए क्वेश्चनों के साथ, नए वीडियो के साथ। तब तक बने रहिए हमारे चैनल Gurukul Academy Chhoti Khatu.